नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि TeraBox एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि TeraBox एप्लीकेशन क्या है और इसे कैसे यूज कर सकते हैं, तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको TeraBox एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने TeraBox एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के डाउनलोडिंग देखना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको टेन करोड़ प्लस डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है। और इस एप्लीकेशन के रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको ट्वेंटी फोर लाख का रिव्यू देखने को मिल जाती है, थ्री प्लस रेटेड देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि TeraBox एप्लीकेशन क्या है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यह एक क्लाउड स्टोरेज स्पेस एप्लीकेशन है, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक हज़ार चौबीस जी बी स्टोरेज देखने को मिल जाती है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन में फ़ोटो, वीडियो और फाइल को स्टोर कर सकते हैं। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप फोटो, वीडियो और फाइल को अपलोड भी कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप लॉन्ग वीडियो को भी अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि TeraBox एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको TeraBox एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर TeraBox एप्लीकेशन ओपन हो रही है। और गाइस यहाँ पर आपको एग्री के ऑप्शन पर क्लिक करना है। एग्री के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कंटिन्यू विद गूगल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ईमेल आईडी देखने को मिल जाती है। तो गाइस यहाँ पर आपको ईमेल आईडी को सेलेक्ट करना है। ईमेल आईडी को सेलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक फ़ोटो बैकअप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और गाइस यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक वीडियो बैकअप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आपको डिसेबल करना है। डिसेबल करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको कंप्लीट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंप्लीट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको स्किप करना है। स्किप करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर TeraBox एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है और गाइस यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको नीचे की ओर फाइल मैनेजर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फाइल मैनेजर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फाइल मैनेजर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक बैकअप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर ऑटोमेटिक बैकअप को इनेबल करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर बैकअप ऑटोमेटिक होता रहेगा। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप TeraBox एप्लीकेशन में फोटो, वीडियो और फाइल को अपलोड करेंगे तो गाइस यहाँ पर आपको फाइल मैनेजर में देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि TeraBox एप्लीकेशन में फोटो, वीडियो और फाइल को अपलोड कैसे कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको प्लस वाला आइकन देखने को मिल जाता है।
प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। प्लस वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फोटो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वीडियो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, डॉक्यूमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, न्यू फोल्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, take a photo and upload का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर फोटो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से आप अपनी गैलरी से फोटो अपलोड कर सकते हैं। और गाइस यहाँ पर आपको वीडियो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप प्रीमियम प्लान को लेने के बाद गाइस यहाँ पर आप वीडियो को भी अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ से आप डॉक्यूमेंट को भी अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप न्यू फोल्डर बनाना चाहते हैं तो गाइस यहाँ से आप न्यू फोल्डर भी बना सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको take a photo and upload का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप कैमरा से फोटो को क्लिक करके अपलोड करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप कैमरा से फोटो को क्लिक करके अपलोड कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैं फोटो के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। फोटो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको गॉट it के ऑप्शन पर क्लिक करना है। गॉट it के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ करना है। परमिशन को अलाउ करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल की गैलरी ओपन हो चुकी है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से आप जिस भी फोटो को अपलोड करना चाहते हैं उस फोटो को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं इस फोटो को सेलेक्ट करता हूँ। इस फोटो को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से आप जिस भी फोटो को अपलोड करना चाहते हैं उस फोटो को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैंने फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको नीचे की ओर अपलोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप ईजी तरीके से फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर फ़ोटो अपलोड हो रहे हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फाइल मैनेजर में यहाँ पर आपको अपलोड फोटो देखने को मिल जाते हैं। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप जो भी फोटो, वीडियो, फाइल और डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे वो यहाँ पर फाइल मैनेजर में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद गई जहाँ पर आपको गैलरी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। गैलरी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल की गैलरी ओपन हो चुकी है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से आप फोटो को अपलोड करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आप गैलरी से फोटो को अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको वीडियो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वीडियो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से आप वीडियो को अपलोड करना चाहते हैं तो गई जहाँ से आप वीडियो को भी अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको ऊपर के और प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना नेम देखने को मिल जाता है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको स्टोरेज देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको एक हज़ार चौबीस जी बी स्टोरेज देखने को मिल जाती है। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको शेयर फाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप फाइल को शेयर करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको शेयर फाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको रिसाइकल बिन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक बैकअप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर ऑटोमेटिक बैकअप को लेना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आप ऑटोमेटिक बैकअप को ले सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको स्पेस एनालाइजर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और भी यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं।
इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको होम के ऑप्शन पर क्लिक करना है। होम के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप टेराबॉक्स एप्लीकेशन में फोटो, वीडियो, फाइल और डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।